प्रिय विद्यार्थियों, आज हम लोग हिंदी में अपनी जो पाठ्य पुस्तक है क्षितिज, उसका तीसरा पाठ पढ़ेंगे। तीसरा पाठ है उपभोक्तावाद की संस्कृति। लेकिन आपको जैसे कि मालूम है पहले से कि पाठ शुरू करने से पहले पाठ लिखने वाले के बारे में जानना जरूरी है। तो उपभोक्तावाद की संस्कृति को किसने लिखा, इसके लेखक कौन हैं? वो हैं श्यामाचरण दुबे जी। ये उनकी तस्वीर है श्यामाचरण दुबे जी की। इन्होंने ही यह पाठ लिखा है, उपभोक्तावाद की संस्कृति। तो आइए हम लोग आज जानते हैं पहले श्यामाचरण दुबे जी के बारे में। श्यामाचरण दुबे का जन्म सन 1922 में मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में हुआ। श्यामाचरण दुबे जी का जन्म हुआ सन 1922 में। हमारे देश में 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं अभी। उनमें से एक राज्य है मध्य प्रदेश। इसी मध्य प्रदेश राज्य के बुंदेलखंड क्षेत्र में इनका जन्म हुआ था सन 1922 में। उन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से मानव विज्ञान में पीएचडी के वो पढ़ने के लिए नागपुर गए। नागपुर में विश्वविद्यालय है, नागपुर विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, और वहां से मानव विज्ञान ह्यूमन साइंस में उन्होंने पीएचडी की डॉक्टरेट की उपाधि ली। यानी कि ये हो गए डॉक्टर श्यामाचरण दुबे। यहाँ पर डॉक्टर कहने का ये अर्थ नहीं है कि ये इलाज करने वाले डॉक्टर हैं, चिकित्सक हैं, नहीं। जो लोग पीएचडी की डिग्री लेते हैं तो उनके नाम के साथ भी डॉक्टर लगता है। पीएचडी की डिग्री को डॉक्टरेट की डिग्री भी बोला जाता है। पीएचडी का फुल फॉर्म ही होता है डॉक्टरेट इन फिलोसफी। तो जो लोग भी डॉक्टरेट इन फिलोसफी करते हैं उनके नाम के साथ डॉक्टर लगता है, तो इनके नाम के साथ भी डॉक्टर लगेगा और ये डॉक्टर श्यामाचरण दुबे हो गए। लेकिन ये श्यामाचरण दुबे के नाम से ही लिखते हैं, लिखते थे और अपने नाम के साथ इन्होंने कभी डॉक्टर नहीं लगाया। वे भारत के अग्रणी समाज वैज्ञानिक रहे हैं। उनका देहांत सन उन्नीस सौ छियानवे में हुआ। सन उन्नीस सौ छियानवे में 1996 में वे हम सबको अलविदा कह गए, हमको छोड़कर चले गए। मानव और संस्कृति, परंपरा और इतिहास बोध, संस्कृति तथा शिक्षा, समाज और भविष्य, भारतीय ग्राम, संक्रमण की पीड़ा, विकास का समाजशास्त्र, समय और संस्कृति हिंदी में उनकी प्रमुख पुस्तकें हैं।
उन्होंने जिन जिन किताबों की रचना की उन किताबों में से कुछ प्रमुख किताबों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। मानव और संस्कृति, परंपरा और इतिहास बोध, संस्कृति तथा शिक्षा, समाज और भविष्य, भारतीय ग्राम, संक्रमण की पीड़ा, विकास का समाजशास्त्र, समय और संस्कृति। हिंदी भाषा में इन्होंने ये सारी किताबें लिखी हैं। प्रोफेसर दुबे ने विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्यापन किया तथा अनेक संसाधनों में संसा, संस्थानों में प्रमुख पदों पर रहे। डॉक्टर श्यामाचरण दुबे जी प्रोफेसर भी थे और प्रोफेसर के पद पर रहते उन्होंने कई विश्वविद्यालयों में अध्यापन किया, यानी कि पढ़ाया विद्यार्थियों को। उसके अलावा कई सारे संस्थाओं में वो प्रमुख पदों पर भी रहे। जीवन, समाज और संस्कृति के ज्वलंत विषयों पर उनके विश्लेषण एवं स्थापनाएं उल्लेखनीय हैं। उन्होंने जीवन, समाज और संस्कृति के ज्वलंत विषयों पर अपने विचार प्रकट किए हैं। भारत की जनजातियों और ग्रामीण समुदायों पर केंद्रित उनके लेखों ने बृहद समुदाय का ध्यान आकर्षित किया है। भारत की जो जनजातियां हैं, अनुसूचित जनजाति या जाति, जनजाति, तो इन सभी के बारे में उनकी जो समस्याएं हैं उसकी तरफ लोगों का ध्यान, पूरे समाज का, पूरी दुनिया का ध्यान आकर्षित किया है। ग्रामीण जो समुदाय हैं उनकी जो समस्याएं हैं, दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं, उसकी तरफ उन्होंने लोगों का, समाज का, देश का और दुनिया का ध्यान आकर्षित करने के लिए कोशिश किया है अपने लेखों के माध्यम से। वे जटिल विचारों को तार्किक विश्लेषण के साथ सहज भाषा में प्रस्तुत करते हैं और विचार बड़े जटिल होते हैं, लेकिन वो जटिल विचारों को भी तार्किक विश्लेषण दे देते हैं, तर्क के साथ उनका विश्लेषण करते हैं कि अगर ऐसा है तो क्यों है और अगर ऐसा नहीं है तो क्यों नहीं है। जबकि तर्क के साथ विश्लेषण करते हैं फिर भी उनकी भाषा क्या रहती है, बिल्कुल सरल रहती है। सरल भाषा में वो उसको प्रस्तुत करते हैं और बहुत ही सहज ढंग से। तो ये थे, ये था परिचय डॉक्टर श्यामाचरण दुबे जी का, जिन्होंने ये पाठ लिखा उपभोक्तावाद की संस्कृति। अब हम जानेंगे कि ये जो पाठ इन्होंने लिखा है वो किस तरह से संबंधित है, किस चीज से संबंधित है, यानी कि उस पाठ का एक संक्षिप्त परिचय पहले हम लोग करें। उपभोक्तावाद की संस्कृति निबंध बाजार की गिरफ्त में आ रहे समाज की वास्तविकता को प्रस्तुत करता है।
लेखक का मानना है कि हम विज्ञापन की चमक दमक के कारण वस्तुओं के पीछे भाग रहे हैं। हमारी निगाह गुणवत्ता पर नहीं है। संपन्न और अभिजन वर्ग द्वारा प्रदर्शनपूर्ण जीवन शैली अपनाई जा रही है, जिसे सामान्य जन भी ललचाई निगाहों से देखते हैं। यह सभ्यता के विकास की चिंताजनक बात है जिसे उपभोक्तावाद ने परोसा है। लेखक की यह बात महत्वपूर्ण है कि जैसे जैसे यह दिखावे की संस्कृति फैलेगी, सामाजिक अशांति और विषमता भी बढ़ेगी। उपभोक्तावाद की संस्कृति यह एक निबंध है। श्यामाचरण दुबे जी के इस निबंध के माध्यम से वो बता रहे हैं कि आज के तारीख में जो बाजार है, आज की तारीख में जो बाजार है वो समाज को अपने गिरफ्त में ले रहा है, समाज को अपनी जकड़ में, अपनी पकड़ में ले रहा है। पैसे कमाने वाले लोग, बड़े बड़े उद्योगपति, बड़ी बड़ी कंपनियां तरह तरह के उत्पाद बनाती हैं और अपने उत्पादों को बेचने के लिए उसका जबरदस्त तरीके से विज्ञापन करती हैं, उसका एडवर्टाइजमेंट करती है, प्रचार प्रसार करती है और सभी तरह के वो माध्यमों का प्रयोग करती हैं। Magazines, newspapers, radio, TV, internet, जितने भी तरह के मीडियाज हैं, प्रिंट मीडिया, हर तरह का print media, poster, banner, pamphlet, hoarding, newspapers, magazine, उसका यूज करते हैं वो लोग एडवर्टाइजमेंट के लिए। जितने तरह का प्रिंट मीडिया है, रेडियो, टेलीविजन, इंटरनेट, उसका भी वो प्रयोग करते हैं। और इंटरनेट के माध्यम से जितने भी सोशल मीडिया है, यूट्यूब है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, बहुत सारे हैं, उन सबका इस्तेमाल ये कर रहे हैं। उन एडवर्टाइजमेंट्स के माध्यम से, उन विज्ञापनों के माध्यम से चीजों को बहुत ज्यादा आकर्षक दिखाया जाता है या आवश्यक दिखाया जाता है। नतीजा, उन विज्ञापनों को देख करके समाज के लोग उन कंपनियों के उत्पादों को खरीदने के पीछे भाग रहे हैं। यानी कि लोग जो हैं, समाज के जो लोग हैं, सिर्फ चमक दमक के पीछे भाग रहे हैं, उत्पाद की गुणवत्ता के पीछे नहीं भाग रहे, उसकी क्वालिटी के, प्रोडक्ट की क्वालिटी के पीछे नहीं भाग रहे, उसकी चमक दमक जो है उसके पीछे वो भाग रहे हैं। चाहे वो प्रोडक्ट उनके लिए आवश्यक है या नहीं है, इस पर विचार नहीं कर रहे हैं। क्या अभी लेना उनके लिए आवश्यक है, जरूरी है, इस पर वो विचार नहीं कर रहे हैं। उस प्रोडक्ट के क्या फायदे हैं और क्या हानियां हैं, इस पर विचार विश्लेषण नहीं कर रहे हैं वो।
उसकी क्या गुणवत्ता है इस पर विचार नहीं कर रहे हैं, उसके क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं उस पर विचार नहीं कर रहे हैं। विचार यहां इस बात पर हो रहा है कि जो उत्पाद दिखाया जा रहा है, ये उत्पाद में कितनी चमक दमक, उसका प्रचार में कितनी बड़ी चमक दमक है और कितने बड़ी सेलिब्रिटी के माध्यम से उसका प्रचार प्रसार करवाया जा रहा है, ये मायने रखता है। और फिर वो सिर्फ और सिर्फ उत्पाद खरीदते चले जा रहे हैं। बड़ी बड़ी कंपनियां पैसा बनाई जा रही हैं, विज्ञापन देने वाली जो कंपनियां वो पैसा बना रही हैं और बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज इससे कमा रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो हमारा समाज है वो पिछड़ता चला जा रहा है। समाज को सिर्फ और सिर्फ कस्टमर, उपभोक्ता बना करके छोड़ दिया गया है। क्या बनाकर छोड़ दिया गया? उपभोक्ता, कस्टमर, वो बना करके उसको छोड़ दिया गया है। यानी कि वो लूजर है, वो खून पसीने की मेहनत से कमाता है और ले जा करके वहां खर्च कर देता है। तो ये जो विज्ञापन के माध्यम से बेचने वाले लोग हैं ये विनर हो रहे हैं और ये लूजर हो रहे हैं। लेकिन जो लूजर हो रहे हैं समाज के लोग, उनको इसका एहसास नहीं कि वो लूजर हो रहे हैं। इससे नैतिकता का कितना ह्रास हो रहा है, अनुशासन का कितना ह्रास हो रहा है, कितनी कमी आ रही है समाज में, उससे कितनी अशांति फैल रही है, समाज में कितनी विषमता फैल रही है और हमारी जो संस्कृति है वो कितनी, सभ्यता और संस्कृति हमारी कितनी मैली होती चली जा रही है, इस पर कोई विचार विमर्श नहीं हो रहा है। बस और सिर्फ दिखावा ही दिखावा है सभी तरफ। इन्हीं चीजों की तरफ ध्यान आकर्षित किया है श्यामाचरण दुबे जी ने इस पाठ में, जिसका नाम है उपभोक्तावाद की संस्कृति। तो आज हमने इस पाठ के, इस निबंध के जो निबंधकार हैं, इस पाठ के जो लेखक हैं, उनका परिचय लिया और इस पाठ का परिचय लिया। अगली क्लास में हम लोग इस पाठ को पढ़ेंगे। धन्यवाद।